Hello children, welcome back you all. आज हम sanskrit_vani कक्षा आठ से पाठ नंबर दस गीतामृतम्, जिसमें हम Shloko k arth पढ़ेंगे और साथ ही साथ इसका abhyas karya देखेंगे। तो आइए चलते हैं अपने चैप्टर की ओर। सबसे पहला श्लोक है, यत्र योगेश्वरः कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः तत्र श्री विजयो भूति ध्रुवा नीतिर्मतिम मति मम। यत्र योगेश्वरः कृष्णो, जहाँ योगेश्वर श्री कृष्ण है, यत्र पार्थो धनुर्धरः, और जहाँ धनुर्धारी अर्जुन है, तत्र श्री विजयो भूति ध्रुवा नीति, वहाँ श्री विजय विभूति और ध्रुव नीति है। इति मम, ऐसा मेरा मत है। फिर से देखेंगे, जहाँ योगेश्वर श्री कृष्ण है और जहाँ धनुर्धारी अर्जुन है, वहाँ पर श्री विजय विभूति और ध्रुव नीति है, ऐसा मेरा मत है। नेक्स्ट श्लोक की ओर चलते हैं। द्रोणं च भीष्मं च जयद्रथं च कर्णं तथा अन्यान अपि योधवीरान मया हतस्त्वं जहि मा व्यथिष्ठा युध्यस्व जेतासि रणे सपत्नान। कह रहे हैं द्रोण, भीष्म, जयद्रथ, कर्ण तथा और भी बहुत सारे मेरे द्वारा मारे गए वीर योद्धाओं को तुम मारो। फिर से देख लेते हैं यहाँ पर, द्रोणम च भीष्मम च जयद्रथम च कर्णम, द्रोण, भीष्म, जयद्रथ, कर्ण तथा अन्यान अपि, तथा और भी मया मेरे द्वारा योधवीरान वीर योद्धाओं को मेरे द्वारा हतास्तम मारे गए, त्वम जही तुम मारो, योधवीरान योद्धाओं को त्वम जही तुम मारो, माँ व्यथिष्ठा भय मत करो, डरो मत, युद्धस्व युद्ध करो, जितासी रणे सपत्नान और शत्रुओं को युद्ध में जीतो। परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। क्या कह रहे हैं इसमें कृष्ण कि परित्राणाय साधूनां सज्जन पुरुषों के कल्याण के लिए, विनाशाय च दुष्कृतां और दुष्ट लोगों के विनाश के लिए, धर्म संस्थापनार्थाय धर्म की स्थापना के लिए, संभवामि मैं श्री कृष्ण युगे युगे युगों युगों से प्रत्येक युग में संभवामि जन्म लेता आया हूँ। फिर से देखेंगे, परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृता, सज्जन पुरुषों के कल्याण के लिए और दुष्टों के विनाश के लिए, धर्म संस्थापनार्थाय और धर्म की स्थापना के लिए, संभवामि युगे युगे मैं श्री कृष्ण युगों युगों से प्रत्येक युग में जन्म लेता आया हूँ।
क्रोधात भवति सम्मोह, सम्मोहात स्मृति विभ्रमः, स्मृति वशात बुद्धिनाशो, बुद्धिनाशात प्रणश्यति। कह रहे क्रोध से सम्मोह उत्पन्न होता है, यानी कि क्रोध से मोह उत्पन्न होता है, सम्मोहात स्मृति और मोह से स्मृति विभ्रम होती है। स्मृति विभ्रम है और स्मृति के भ्रमित होने पर स्मृति भंशात और स्मृति के भ्रमित होने पर बुद्धि नाशो, बुद्धि का नाश होता है। बुद्धि नाशात और बुद्धि के नाश होने से प्रणश्यति, मनुष्य नष्ट हो जाता है। एक बार फिर से देखेंगे, क्रोधात भवति सम्मोह, क्रोध से मोह उत्पन्न होता है, सम्मोहात स्मृति और मोह से स्मृति उत्पन्न होती है, स्मृति विभ्रम होती है, स्मृति भंशात, स्मृति के भ्रमित होने पर बुद्ध बुद्धि नाशो, बुद्धि का नाश होता है, बुद्धि नाशात और बुद्धि के नाश होने से प्रणश्यति, वह मनुष्य नष्ट हो जाता है। युक्त आहार विहारस्य, युक्त चेष्टस्य कर्मसु, युक्त स्वप्न अवबोधस्य योगो भवति दुखा। क्या कह रहा है इसमें कि उस पुरुष के लिए दुखहा, उस पुरुष के लिए योग दुख नाशक होता है, यानी कि योग जो है वो सब कुछ नष्ट कर देता है, रोग वगैरह। युक्त आहार विहारस्य, जो युक्त आहार, जो उचित प्रकार का आहार लेते हैं, विहारस्य और विहार करने वाला है, यानी कि समय पर खाना और समय पर घूमना। युक्त चेष्टस्य कर्मसु और यथा योग्य चेष्टा करने वाला है। युक्त स्वप्न अवबोधस्य और समय पर सोने वाला है और जागरण करने वाला है, यानी कि समय पर सोने वाला है और समय पर जागने वाला है, ऐसा पुरुष योग दुख नाशक होता है। रसो अहम अप्सु कौन्ते प्रभास प्रभा अस्मि शशि सूर्य हो प्रणवः सर्ववेदेषु शब्दः खे पुरुषम निषु। रसो अहम अप्सु कौन्ते, हे कौन्ते, रसो अहम, अहम रसो अप्सु, मैं जल में रस हूँ। प्रभा अस्मि शशि सूर्य हो, चंद्रमा और सूर्य में प्रकाश हूँ। शशि सूर्य हो प्रभा अस्मि, और चंद्रमा और सूर्य में प्रकाश हूँ। प्रणवः सर्ववेदेषु, सभी वेदों में प्रणव हूँ, एक ओंकार हूँ। शब्द है खे पुरुषम निशु, तथा आकाश में शब्द और पुरुषों में पुरुषत्व हूँ। पुरुषम निशु, पुरुषों में पुरुषत्व हूँ।
आसंशयम महाभावो मनोदुर्निग्रहम चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येण च गृह्यते। इसमें श्री कृष्ण अर्जुन से क्या कह रहे हैं? महाभाव, हे महान भुजाओं वाले अर्जुन, असंशयम निस्संदेह मनोदुर्निग्रहम चलम, कि इस चंचल मन को कठिनता से वश में किया जाता है। कि निस्संदेह मन चंचल और कठिनता से वश में होने वाला है। अभ्यासेन तु कौन्तेय, परंतु हे कुंती पुत्र, अभ्यासेन तु वैराग्येण च गृह्यते, इसे अभ्यास और वैराग्य के द्वारा वश में किया जा सकता है। चलते हैं इसकी एक्सरसाइज पे। समुचितम विकल्पम चिन्हत, निम्नलिखित विकल्पों में सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। फर्स्ट क्वेश्चन है योगेश्वर का अस्ति, तो हमारा आंसर क्या आएगा? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आंसर है कृष्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कस्मात् स्मृति विभ्रमः भवति। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, क्रोध, समूहात, हर्षात, स्नेह, तो सही आंसर है समूहात। अहम केषु पौरुषम अस्मि, वानरेषु, गजेषु, व्याघ्रेषु, मनुष्येषु, तो सही आंसर है मनुष्येषु। किम अर्थम अहम युगे युगे संभवामि, साधूनां परित्राणाय, दुष्कृतम विनाशाय, धर्म संस्थापनार्थाय या सर्वेभ्यः, तो हमारा सही आंसर आएगा धर्म संस्थापनार्थाय। सेकंड क्वेश्चन है अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि लिखत, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। श्री इति पदे का विभक्ति अस्ति, तो इसमें कौन सी विभक्ति है श्री में, जो मैंने हाईलाइट किए हुए हैं? का विभक्ति, प्रथमा विभक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन इज भक्त्या इति पदे का विभक्ति किम वचनम अस्ति, भक्त्या पद में कौन सी विभक्ति और कौन सा वचन है? तृतीय विभक्ति, एक वचन। षष्ठे श्लोके कति पदानि षष्ट्यो विभक्तौ सन्ति, छठे श्लोक में षष्ठी विभक्ति के कितने पद हैं? तो कितने पद हैं? तीन, त्रीणि। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अष्टमम श्लोकात् संबोधनस्य उदाहरण द्वयं दत्त, आठवें श्लोक से संबोधन के दो उदाहरण दीजिए। तो कौन कौन से दो शब्द थे? महाभाव और कौन्तेय। सप्तम श्लोकात् सर्वाणि अधिकरण कारक पदानि लिखत, सातवें श्लोक से सभी अधिकरण कारक के पद लिखिए। अपसु, शशि सूर्य हो, खे, निशु, सर्वदेशु, तो ये सारे पद जितने भी हैं ये सप्तमी के हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण वाक्येन उत्तर, पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। कुत्र विजय अस्ति? यत्र योगेश्वरः कृष्णः पार्थश्च धनुर्धरः सन्ति। अहं किम अद्यापि, मैं अब क्या करूं? त्वं द्रोणं भीष्मं जयद्रथं कर्णं च हतवान। तुम द्रोण, भीष्म, जयद्रथ और कर्ण को मारो। मनः कीदृशम् अस्ति? मनः दुर्निग्रहं चंचलं च अस्ति। नरः कस्मात् कारणात् प्रणश्यति? बुद्धि नाशात्। मनुष्य किस कारण से नष्ट हो जाता है? बुद्धि के नष्ट होने से। कस्य योगः दुखनाशकः भवति? संतुलित आहार विहारस्य। किसका योग दुखनाशक होता है? उचित आहार और विहार करने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरु। रेखांकित पदों को लेकर प्रश्न निर्माण कीजिए। अहम साधूनां परित्राणाय संभवामि। तो साधु नाम के लिए कौन सा वर्ड यूज हो जाएगा? केशाम। तो आप क्या लिखेंगे? अहम केशाम परित्राणाय संभवामि। क्रोधात् सम्मोहो भवति। कस्मात् सम्मोहो भवति? अहम शशि सूर्यो प्रभा अस्मि। अहम कयो प्रभा अस्मि। मनः चलम अस्ति। किम चलम अस्ति? नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्लोकांश परस्पर मेलनम कुरु। श्लोकांशों का परस्पर मिलान कीजिए। तो मैंने क्या किया, इसका सही आंसर सामने दे दिया। आप अपनी बुक से सही आंसर टिक कर सकते हैं। फर्स्ट है, परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम। यत्र योगेश्वर कृष्णो यत्र पार्थो धनुर्धरः। प्रणवः सर्ववेदेषु शब्दः खे पौरुषं निषु। आसंशयम महाभाव मनो दुर्निग्रहम चलम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधोलिखित शब्दानां मंजूषायाः उचित विलोम पदानि चित्वा लिखित। नीचे लिखे शब्दों के उचित विलोम पद से चुनकर सही अर्थ लिखिए। ऑप्शन दिए हुए हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे सही आंसर दिए, विजय पराजय, परित्राणम विनाश है, अभ्यास है अनभ्यास है, वैराग्यम आसक्ति, समृद्धि विस्मृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधोलिखित पदानाम यथोचितम संधि विच्छेद कुरु। नीचे लिखे पदों की यथोचित संधि या विच्छेद कीजिए। श्री विजय, श्री विजय, प्रभास्मि प्रभास्मि, अहम अप्सु अहम अप्सु, अहम जमा अप्सु अहम अप्सु।
बुद्धिनाशात जमापि, बुद्धिनाशात प्रणश्यति। प्रणश्यति भी इसमें होगा, बुद्धिनाशात जमापि आया है, साथ में प्रणश्यति भी होगा, चेक कर लेना बुक में। नेक्स्ट है तथा अन्यान अपि, तथा अन्यापि। नेक्स्ट क्वेश्चन इज समानार्थकानि पदानि मेलयत। बहिनी पावकः, प्रभा दीप्तिः, क्रोधः कोपः, निस्संदेहम असंशयम, अप्सु जलेषु। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अधोलिखित पदानां मूलम शब्दम लिंग विभक्ति वचनम च लिखत। नीचे लिखे पदों के मूल शब्द विभक्ति वचन लिखिए। तो फर्स्ट है हमारा, तो ये जो मूल शब्द है हमारा तपसा, ये हमारा पदानी में आना था। मूल शब्द हो गया तपस, लिंग हो गया नपुंसकलिंग, विभक्ति हो गई तृतीया और वचन हो गया एक वचन। तो इस पे ध्यान देना प्लीज। आगे देखते हैं, महाभाव मूल शब्द हो गया महाभाव, पुल्लिंग, प्रथमा विभक्ति एक वचन। अपसु, अप इसमें मूल शब्द है, नपुंसकलिंग बन गया, सप्तमी विभक्ति एक वचन। गति, गति मूल शब्द हो गया, स्त्रीलिंग हो गया, प्रथमा विभक्ति हो गई और एक वचन हो गया। साधु नाम मूल शब्द हुआ साधु, पुल्लिंग शब्द हुआ, षष्ठी विभक्ति बहुवचन। विनाशाय, विनाश मूल शब्द हो गया, लिंग पुल्लिंग हो गया, विभक्ति चतुर्थी हो गई और वचन एक वचन हो गया। नेक्स्ट पे चलते हैं। अधोलिखित अधोलिखित श्लोकः कस्या विभक्ति उदाहरण उदाहरणम अस्ति वदत। तो श्लोक है हमारा, विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशान परपीड़नाय कलस्य साधो विपरीतम एतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। तो इसमें पूछ रहा है कि कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। विवादाय, मदाय, तो ये जितने भी शब्द हैं, विवादाय, मदाय, परपीड़नाय, ज्ञानाय, दानाय, इनमें सबसे ज़्यादा कौन सी विभक्ति यूज हो रही है? चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हो रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा? चतुर्थी विभक्ति। तो ये आपका चैप्टर कंप्लीट हुआ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you children, take care, bye bye.